Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप gents sweater, ladies sweater, girls sweater, baby sweater, cap आदि में भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से first base row, base row हमारी रिपीट नहीं होगी। तो देखिए, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। फ्रंट साइड से सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे। सेम प्रोसेस हम रिपीट करते जाएंगे। फ्रंट साइड से पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट करेंगे। थर्ड रो बैक साइड से पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर दो लास्ट का फंदा उल्टा बुनेंगे। तो देखिए बैक साइड से पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब नेक्स्ट दो फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए पहला फंदा आगे करेंगे, फिर ऐसे चेन में आएंगे, स्पेस में आके फर्स्ट होल छोड़ेंगे, second, third, fourth. Fourth hole में हमने सिलाई डालनी, first, second, third, fourth. Fourth hole में हम सिलाई डालेंगे इस तरीके से, एक फंदा बनाएंगे मीडियम लूज, ऐसे मीडियम लूज एक फंदा बनेगा, फिर दो फंदे सीधे, एक, दो। ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको मीडियम लूज बनाएंगे। फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे इस तरीके से देखिए। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। देखिए नेक्स्ट एक फंदा आगे करेंगे, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल छोड़ेंगे और फोर्थ होल में सिलाई डालेंगे। इस तरीके से एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदे सीधे, एक, दो। फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, दो फंदे उल्टे, दो फंदों में पैटर्न आएगा। देखिए first, second, third, fourth, fourth hole में हम सिलाई डालेंगे इस तरीके से, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बना लेंगे, फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी साइड, बिना बुना फंदा, एक्स्ट्रा फंदा है जो, इसको हम ऐसे ही उतारेंगे। फिर दो फंदे उल्टे, एक दो, एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने उतार लेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको बिना बुने उतारेंगे, फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, फिर एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने उतार लेंगे। इस तरीके से देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो है। दो फंदे सीधे, एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने, दो फंदे उल्टे, एक्स्ट्रा फंदा बिना बुने, लास्ट के दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो बैक साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फ्रंट साइड से सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे, दो फंदों में से एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो एक उल्टा फंदा है और एक एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। नेक्स्ट दो फंदे सीधे। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको पलटाएंगे और नेक्स्ट उल्टे फंदे के साथ ऐड करके बुन लेंगे, दो का एक। अब धागा पीछे ही रहेगा। अब नेक्स्ट देखिए एक एक्स्ट्रा फंदा और एक उल्टा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो। फिर नेक्स्ट फंदा इस तरीके से पलटाएंगे, दो का एक करेंगे, फिर नेक्स्ट दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर नेक्स्ट फंदा इस तरीके से पलटा लेंगे, फिर दो का एक करेंगे, लास्ट में एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेवन्थ रो, सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे। अब नेक्स्ट हमने दो फंदे उल्टे बुनने, एक दो। ये हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा है। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। देखिए ये पैटर्न वाले फंदे ये बैक साइड से उल्टे आएंगे, धागा पीछे। ये देखिए ये जो सेंटर में दो फंदे सीधे हैं ये बैक साइड से सीधे आएंगे इस तरीके से देखिए। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, लास्ट का फंदा भी उल्टा। तो देखिए ये हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई।
अब एट्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, सीधे फंदों को हम सीधा बुनेंगे और उल्टे फंदों को उल्टा, दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी एट्थ रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। नाइन्थ रो पहला फंदा उतारेंगे, फिर देखिए नाइन्थ रो में भी देखिए जो फंदे उल्टे हैं उनको उल्टा बुनेंगे, जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बुनेंगे। ये देखिए नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए टेंथ रो, अब टेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है। अब देखिए नेक्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे इस तरीके से, फिर नेक्स्ट फंदा भी सीधा आ जाएगा, दो फंदे सीधे। अब देखिए जो ये दो फंदे हमने सीधे बुने, इन फंदों के ऐसे सेंटर में आएंगे नीचे, ये देखिए जो स्पेस है ना, ऐसे नीचे आएंगे चेन में, और जो चौथे नंबर का होल है इसमें इस तरीके से यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक मीडियम लूज फंदा बना लेंगे। ये देखिए फिर देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए एक फंदा आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में आएंगे और फोर्थ नंबर के होल में हमने सिलाई डालनी है, एक मीडियम लूज फंदा बनाना है, दो फंदे सीधे, फिर उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी पैटर्न की टेंथ रो कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए इलेवेंथ रो, पहला फंदा उतारेंगे, देखिए नेक्स्ट फंदा ऐसे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और नेक्स्ट फंदा हमने ऐसे बिना बुने उतार लेना है। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने, लास्ट में देखिए दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और लास्ट वाला फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से पैटर्न की इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए ट्वेल्थ रो, फ्रंट साइड से ट्वेल्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे। नेक्स्ट देखिए एक दो, दो फंदे सीधे। देखिए जो नेक्स्ट एक्स्ट्रा फंदा है इसको इस तरीके से पलटाएंगे और इन दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, एक उल्टा फंदा और एक एक्स्ट्रा फंदा। ये देखिए अब नेक्स्ट देखिए फिर दो का एक करेंगे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक उल्टा फंदा, दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर नेक्स्ट फंदा पलटाएंगे, दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर दो फंदे सीधे, नेक्स्ट फंदा पलटाएंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर नेक्स्ट देखिए दो का एक, लास्ट में दो फंदे सीधे, लास्ट वाला फंदा भी सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। ये ट्वेल्थ रो में भी हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब बैक साइड से देखिए जो हमारी थर्टीन रो आएगी, थर्टीन रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं बारह सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.